रॉ मटेरियल पर से प्रतिबंध हटाने के बाद बाइडन प्रशासन ने लिया दूसरा बड़ा फैसला। अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन ने कोविड वैक्सीन पर पेटेंट सुरक्षा हटाने के प्रस्ताव का किया समर्थन। बाइडन के फैसले से स्पष्ट है, अमेरिका में Pro-India lobby के सामने अमेरिकी प्रशासन झुक गया है। टीएफआई पर आपका स्वागत है और मैं दीक्षा नेगी आपको बताने जा रही हूँ कैसे रॉ मटेरियल पर से प्रतिबंध हटाने के बाद अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन ने कोविड वैक्सीन पर पेटेंट सुरक्षा हटाने के प्रस्ताव का समर्थन किया है। पिछले कुछ सप्ताह को देखें तो अमेरिका के बाइडन प्रशासन ने कई ऐसे फैसले लिए हैं जो भारत के पक्ष में है। पहले वैक्सीन के रॉ मटेरियल पर से प्रतिबंध के फैसले को पलटना और अब एंटी कोविड वैक्सीन पर पेटेंट सुरक्षा हटाने का समर्थन करने का फैसला, जिसे भारत और साउथ अफ्रीका ने विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ में प्रस्तावित किया था। इन दोनों फैसलों को अमेरिका और भारत के परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो यह स्पष्ट होता है कि अमेरिका में Pro-India lobby बहुत मजबूत हो गई है और बाइडन प्रशासन के ये दोनों फैसले इसका उदाहरण है। अगर इसे वैश्विक परिप्रेक्ष्य में देखा जाए तो इन दोनों ही फैसलों से विश्व के कई देश लाभान्वित होंगे। दरअसल अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने कोरोना वैक्सीन के लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन कानून में ढील देते हुए कोविड वैक्सीन पर पेटेंट सुरक्षा हटाने के प्रस्ताव का समर्थन किया है। इस प्रस्ताव को मानना बाइडन के लिए आसान नहीं था। अमेरिका की विश्व व्यापार संगठन में मजबूत और प्रभावी पकड़ है। ऐसे में साफ था कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन कानून यानी पेटेंट कानून में छूट के लिए बाइडन प्रशासन की मंजूरी बहुत जरूरी थी। अमेरिका में जिस तरह फार्मा इंडस्ट्री की लॉबी मजबूत है, उसे देखते हुए बाइडन प्रशासन के लिए यह आसान इसलिए नहीं था क्योंकि ऐसे में उसे दवा कंपनियों की नाराजगी भी झेलने का खतरा था। परंतु ऐसा लगता है कि कोरोना की बढ़ती महामारी को देखते हुए Pro-India lobby ने बाइडन को इस कोविड वैक्सीन के पेटेंट में छूट के लिए मना लिया। बता दें कि इस प्रस्ताव के समर्थन में बहुत से डेमोक्रेट कांग्रेस सदस्यों ने बाइडन को पत्र भी लिखा था और छूट देने की मांग की थी। उसके बाद बाइडन को यह फैसला लेना ही पड़ा और बुधवार को अमेरिका की व्यापार प्रतिनिधि कैथरीन टाइन ने अमेरिकी प्रशासन के इस फैसले की जानकारी दी। उन्होंने अपने बयान में कहा कि यह वैश्विक आपदा है और असामान्य हालतों में असामान्य कदम उठाने की जरूरत है। टाई ने इस बयान में यह भी कहा कि अमेरिका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी प्रोटेक्शन में बहुत ज्यादा विश्वास करता है, लेकिन इस महामारी को खत्म करने के लिए वे कोविड वैक्सीन के संरक्षण में छूट देने का समर्थन करता है। बता दें कि डब्ल्यूटीओ की trade related intellectual property rights council को पिछले वर्ष अक्टूबर में भारत और दक्षिण अफ्रीका ने कोविड 19 महामारी के खिलाफ एक मजबूत और समन्वित लड़ाई के लिए इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स की अस्थायी माफी का प्रस्ताव दिया था। अधिकांश विकासशील देश प्रस्ताव के समर्थन में थे, लेकिन अमीर और विकसित देश जैसे यूरोपीय संघ के राष्ट्र अमेरिका और कनाडा इसके विरोध में थे। तब भी भारत की इस पहल का दुनिया की दिग्गज फार्मा कंपनियों ने विरोध किया था। परंतु अब अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने डेमोक्रेटिक सांसदों और अन्य देशों के दबाव के कारण कोविड रोधी वैक्सीन के पेटेंट में छूट का अस्थायी समर्थन किया है। देखा जाए तो यह भारत की मज़बूत लॉबी का ही असर दिखाई देता है। इसी तरह अमेरिका ने डीपीए कानून के तहत वैक्सीन के लिए आवश्यक रॉ मटेरियल के एक्सपोर्ट पर प्रतिबंध लगा दिया था। कई बार कहने के बावजूद बाइडन प्रशासन ने प्रतिबंध हटाने के आग्रह को भी ठुकरा दिया था। परंतु पिछले महीने के आखिर में बाइडन ने आवश्यक रॉ मटेरियल भारत भेजने का फैसला किया। इसमें भी किसी और का नहीं, बल्कि Pro-India lobby का ही हाथ था, जिससे बाइडन प्रशासन को भारत की मदद के लिए राज़ी होना पड़ा। देखा जाए तो डोनाल्ड ट्रंप के समय से ही अमेरिका में भारत समर्थक लॉबी मज़बूत हुई है, जिसका असर अब हमें देखने को मिल रहा है। यही कारण है कि बाइडन को दो दो मामलों पर अपने फैसले को बदलने के लिए मजबूर होना पड़ा।